नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज हम आपको सोयाबीन से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। खरीद सीजन की प्रमुख तिलहन फसल सोयाबीन का थोक मंडी भाव 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन के दौरान आमतौर पर न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी के आसपास ही घूमता रहा है। इससे ऐसा प्रतीत हो रहा था कि किसान इसकी खेती में चालू खरीफ सीजन के दौरान कम दिलचस्पी दिखाएंगे, लेकिन उम्मीद के विपरीत इस तिलहन के क्षेत्रफल में अप्रत्याशित बढ़ोतरी देखी जा रही है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार चालू वर्ष के दौरान राष्ट्रीय स्तर पर 28 जून 2024 तक सोयाबीन का उत्पादन क्षेत्र उछलकर 33.66 लाख हेक्टेयर पर पहुंच गया है। यह वर्ष 2023 की इसी तिथि के बिजाई क्षेत्र 1.63 लाख हेक्टेयर से 32.03 लाख हेक्टेयर ज्यादा है। चालू खरीफ सीजन के लिए सोयाबीन का सामान्य औसत क्षेत्रफल 122.95 लाख हेक्टेयर आंका गया है, जबकि इसके 25% से अधिक भाग में बिजाई पूरी हो चुकी है। उद्योग समीक्षकों के अनुसार अर्जेंटीना और ब्राजील से सस्ते सोयाबीन तेल का विशाल आयात जारी रहने से घरेलू बाजार में इस महत्वपूर्ण तिलहन का भाव ज्यादा ऊपर उठने में सफल नहीं हो रहा है। इसके बावजूद इसकी खेती के प्रति किसानों में जबरदस्त उत्साह और आकर्षण देखा जा रहा है। इसकी मुख्य वजहें हैं दक्षिण पश्चिम मानसून की अच्छी बारिश और केंद्र सरकार द्वारा सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2023 से 24 के मुकाबले 6.3% बढ़ाकर 2024 से 25 सीजन के लिए चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित करना। सरकार पर इस बात के लिए भारी दबाव भी पड़ रहा है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर दलहन तिलहन की पर्याप्त खरीद सुनिश्चित करके इसकी सार्थकता को साबित करे। इससे किसानों को उम्मीद है कि उन्हें सोयाबीन की अगली फसल का बेहतर मूल्य प्राप्त हो सकता है। सोयाबीन के तीन शीर्ष उत्पादक राज्यों में मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान शामिल हैं। इसके अलावा कर्नाटक, गुजरात और छत्तीसगढ़ सहित कुछ अन्य प्रांतों में भी इसका उत्पादन होता है। सरकारी अनुमान के अनुसार 2023 से 24 के सीजन में 126 लाख टन सोयाबीन का घरेलू उत्पादन हुआ। समीक्षकों का कहना है कि बिजाई क्षेत्र में हो रही जबरदस्त बढ़ोतरी को देखते हुए 2024 से 25 के मार्केटिंग सीजन अक्टूबर से सितंबर में उत्पादन काफी बढ़ सकता है।
यह अनुमान किसानों और कृषि क्षेत्र के लिए एक सकारात्मक संकेत है, जो यह दर्शाता है कि सोयाबीन की खेती में लगातार रुचि और विस्तार हो रहा है। इस अप्रत्याशित बढ़ोतरी के पीछे एक और महत्वपूर्ण कारण यह है कि सोयाबीन एक महत्वपूर्ण तिलहन फसल है जो किसानों को अच्छा रिटर्न देती है। इसके अलावा सोयाबीन से बनने वाले उत्पादों की मांग भी घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बढ़ रही है। इसका असर किसानों की आय और जीवन स्तर पर भी पड़ता है। इस तरह के सकारात्मक संकेत यह दिखाते हैं कि भारत में तिलहन फसलों की खेती में न केवल स्थिरता आई है, बल्कि इसमें वृद्धि की संभावना भी है। सरकार द्वारा लिए गए नीतिगत निर्णय जैसे न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि और मानसून की अच्छी बारिश ने भी इस दिशा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और NewsMarkets24 देखते रहे।